नमस्ते फ्रेंड्स, मैं सीमा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। तो आज हम बनाएंगे badam Shake. मैंने 20-25 बादाम ले ली हैं और हम badam Shake बना रहे हैं ना, तो खूब सारी बादाम ही डालेंगे हम इसमें। और मैंने इनको रात को भिगो दिया था। सारी बादामों का हम छिलका हटा लेंगे और ये बहुत अच्छे से छिल जाती हैं। मैंने बादाम को अच्छे से छील के ले लिया है और हम ये व्रत वाला badam Shake बना रहे हैं ना, तो इसमें हम कस्टर्ड पाउडर का इस्तेमाल नहीं करेंगे और ना ही कॉर्नफ्लावर का, इसलिए हम यहाँ इसे अच्छा एक गाढ़ापन देने के लिए काजू का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये काजू भी मैंने रात को बादाम के साथ भिगो के रख दिए थे। एक मिक्सी का जार ले लिया है मैंने, दोनों चीज़ों को उसमें डाल लिया है। थोड़ा सा दूध डालेंगे और हम इन्हें बारीक पीस के तैयार कर लेंगे। ये देखिए, मैंने बहुत बढ़िया इसे पीस कर तैयार कर लिया है। तो इसे साइड में रखेंगे और आगे की तैयारी कर लेंगे। आज हम एक लीटर दूध से बनाकर तैयार कर रहे हैं, तो ये मैंने फुल क्रीम दूध लिया है। ये हमने फुल क्रीम दूध लिया है ना, इसलिए हम इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे, लगातार चलाते जाएंगे। वैसे भी ये बहुत जल्दी से बन जाता है, इसलिए हम बिल्कुल चलाते हुए इसे बनाकर तैयार कर लेंगे। वैसे भी बादाम के तो बहुत सारे फ़ायदे हैं, इन्हें हमें रोज़ खाना चाहिए और हमारे बच्चों को भी खिलाना चाहिए। ये हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है और बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं इसके खाने के। हमारे दूध को बॉयल होते हुए पाँच से सात मिनट के करीब हो गए हैं। तो जो हमने अब पेस्ट बना के रखा था ना बादाम और काजू का, उसे डाल देंगे। जैसे ही इसमें पेस्ट डालें ना, गैस को धीमा कर दें, क्योंकि उसमें लम्स से आ जाते हैं, इसलिए। और अच्छे से मिलाते हुए सारे लम्स तोड़ते हम इसे चलाते जाएंगे तो सारा हमारा पेस्ट दूध में मिक्स हो जाएगा। आप तो इस नवरात्रि जरूर बनाना व्रत में इसे एक गिलास अगर आप सुबह पी लोगे ना, तो सारा दिन फुल एनर्जी मिलेगी आपको इससे। हम badam Shake घर पर बनाकर तैयार कर रहे हैं ना, तो इसमें हम कोई भी फूड कलर इस्तेमाल नहीं करेंगे। मैं यहाँ पर पच्चीस से तीस केसर के धागे डाल रही हूँ, इनसे बहुत बढ़िया कलर आएगा हमारे badam Shake में। तो आगे जैसे जैसे ये पकते जाएंगे ना, वैसे इसका कलर और गहरा होता जाएगा। मुझे दूध को पकाते हुए पंद्रह मिनट के करीब हो गए हैं और हमारा दूध बिल्कुल अच्छा गाढ़ा दिखने लगा है। तो जो साइडों में हमारी मलाई सी जम जाती है ना, उसे भी हम निकालेंगे और इसी दूध में मिला लेंगे। इसे हम जब पीते हैं ना, तो उसका बढ़िया टेस्ट आता है। मैंने आठ दस बादाम काट के भी डाल ली हैं। अभी डालेंगे ना तो दूध के साथ थोड़ी ये पक जाएंगी तो अच्छा टेस्ट आएगा इनका, थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी। ये देखिए हमारा badam Shake कितना गाढ़ा हो गया, करची के ऊपर कैसा जम गया है। तो हम थोड़ी देर और पकाएंगे इसे अभी, और आंच को हम थोड़ा धीमा रखेंगे, क्योंकि जैसे जैसे गाढ़ा होता जाता है ना, तो और साइडों में चिपकने लगता है। वैसे भी हम शुरू से ही निकालते जा रहे हैं, तो आंच को थोड़ा धीमा रख के ही हम इसे पकाएंगे। अब इसे हमें पकाते हुए बीस मिनट के करीब हो गए हैं, तो ये हमारा खूब गाढ़ा सा हो गया है। अब इसमें मैं शुगर डालूंगी, तो मैं सौ ग्राम के करीब शुगर डाल रही हूँ। सौ ग्राम शुगर डालने से मार्केट जैसा बिल्कुल परफेक्ट मीठा हो जाएगा, हमें ज़्यादा कम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमारी शुगर इसमें अच्छे से घुल मिल जाए तो थोड़ी देर और हम इसे पका लेंगे, क्योंकि शुगर डालते हैं ना तो थोड़ा ये पतला सा हो जाता है, इसलिए थोड़ी देर और पकाएंगे इसे हम।
बस लास्ट में हम इसमें दरदरा कुटा हुआ इलायची पाउडर डालेंगे, बिल्कुल ताज़ा वाला, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। बस हमारी सारी चीज़ें अच्छे से घुल मिल गई हैं, आपस में पक गई हैं और कलर भी बहुत अच्छा आ गया है हमारे badam Shake पर। और हम जैसे ही इसे रखेंगे ना तो इस पर कलर भी और अच्छा आ जाएगा और ये ठंडा होके और गाढ़ा भी हो जाएगा, इसलिए गैस को हम यहीं पे बंद कर देंगे। ये देखिए हमारा इतना पतला है। अब इसे एक घंटे के लिए हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए हमारा कितना थिक badam Shake बनकर तैयार हुआ है और जो हमने काजू डाले थे ना उससे बहुत ज़्यादा क्रीमीपन आया है और आपको मैं सर्व करके दिखा रही हूँ। ये देखने में तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, उससे कहीं ज़्यादा अच्छा ये पीने में लगता है। तो हम इसे बादाम से गार्निश करेंगे। अगर आपको मेरी ये badam Shake की recipe पसंद आई हो ना तो इन नवरात्रों ज़रूर बनाकर देखें badam Shake. फिर मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल बिल्कुल मत भूलें। Thank you.